Hello everyone, welcome to Bright IQ. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं JSSC CGL में hindi 2। आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं bhasha ke bibhinn rup। ये अब आपका भाषा चैप्टर के ही अंदर आता है, लेकिन ये आपका दूसरा चैप्टर है जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं bhasha ke bibhinn rup से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। तो चलिए हम लोग बिना लेट के स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। पहला क्वेश्चन है आपके पास कि रचनात्मक लेखन में भाषा का सबसे पुराना रिश्ता है, क-, कौन सा रिश्ता है? संदेश से, प्रतीक से, शैली से या फिर लक्ष्य से। तो देखिए रचनात्मक लेखन में भाषा का सबसे पुराना रिश्ता जो है वो आपका संदेश से है, तो ये आपको याद रखना है। ये सारा क्वेश्चन आपका JSSC CGL के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपका पेपर 1 में hindi है या फिर paper 2 में भी hindi है तो ये दोनों के लिए आपका क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इसको अच्छे से स्टडी कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि असंगत बताइए, मतलब यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, सबको बताना है कि इसमें से असंगत कौन सा है। सबसे फर्स्ट, फर्स्ट में है मेवाती, मेवात, मारवाड़ी, इंदौर, मालवी, रतलाम या फिर जयपुरी, अजमेर। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मारवाड़ी, इंदौर। ये आपका असंगत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारत में भाषाओं का साहित्यिक विकास क्रम माना जाता है, किस क्रम में माना जाता है? ऑप्शन में दिया हुआ है संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश या फिर संस्कृत, प्राकृत, पाली, अपभ्रंश या फिर संस्कृत, अपभ्रंश, पाली, प्राकृत या फिर पाली, संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसका सही क्रम जो है वो है आपका संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अपभ्रंश का भाषा के रूप में सबसे पहला प्रयोग कहाँ मिलता है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है अशोक के शिलालेखों में, कनिष्क के द्वारा प्रदत्त पांडुलिपियों में, यशोवर्मन के साहित्य में या फिर वल्लभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेखों में। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि अपभ्रंश का भाषा के रूप में सबसे पहला प्रयोग जो है वो आपका वल्लभी के राजा धरसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मेरठ, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, देहरादून के मैदानी क्षेत्रों में कौन सी बोली बोली जाती है? ऑप्शन में दिया हुआ है ब्रज भाषा, खड़ी बोली, बुंदेली या फिर कन्नौज। तो देखिए यहाँ पे आपका बोला जाता है खड़ी बोली। कौन सा भाषा बोला जाता है? खड़ी बोली बोला जाता है। इसको आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भारतवर्ष में hindi को किस वर्ग में रखा गया है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है राजभाषा के रूप में, राष्ट्र भाषा के रूप में, बी भाषा के रूप में या फिर तकनीकी भाषा के रूप में। देखिए तो भारत में hindi को ना राजभाषा के रूप में रखा गया है, ये आपको याद रखना है। चलिए वहीं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो है आपका कि संविधान के किस भाग में hindi को भारत की राजभाषा कहा गया है। मतलब संविधान की बात हो रही है कि किस में कहा गया है, भाग 15 में, भाग 17 में, भाग 34 में या फिर भाग 5 में। तो देखिए ऐसा आपका कहा गया है भाग 17 में कि हिंदी जो है वो हमारा भारत का राजभाषा है, राष्ट्रभाषा नहीं है, राजभाषा है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि व्याकरण शब्द का क्या अर्थ होता है। ऑप्शन में दिया हुआ है समानता, भाषा का व्याकरण, टुकड़े टुकड़े करना या फिर भाषा विज्ञान। तो देखिए ये आपका होता है व्याकरण में शब्द का अर्थ जो होता है वो ये होता है कि टुकड़े टुकड़े करना, यानी कि किसी भी वर्ड को हम लोग क्या करते हैं, टुकड़ा टुकड़ा करके उसका एक कंप्लीट सेंटेंस बनाते हैं ना, तो इसीलिए व्याकरण में शब्द का अर्थ क्या होता है, टुकड़े टुकड़े करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि मेवाती हिंदी किस उपभाषा वर्ग से संबंधित है। ऑप्शन में दिया हुआ है बिहारी, पश्चिमी हिंदी, पहाड़ी या फिर राजस्थानी। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, किसका संबंध जो है वो आपका राजस्थानी से है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ अनुच्छेद, यहाँ पे अनुच्छेद नहीं अनुच्छेद होगा ना, अनुच्छेद तीन सौ बहत्तर, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस या फिर अनुच्छेद, यहाँ पे भी मिस्टेक हो गया है ना, अनुच्छेद तीन सौ पचास। तो देखिए ये आपका कहा गया है हिंदी भाषा की लिपि, संघ की भाषा हिंदी और लिपि देवनागरी हो, ये संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में कहा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि अशोक के शिलालेख ब्राह्मी लिपि तथा किस भाषा में वर्णित है। मतलब इसका लिपि तो दिया लेकिन किस भाषा में वर्णित है ये आपको बताना है, संस्कृत में, प्राकृत में, पाली में या फिर हिंदी में। तो देखिए ये आपका वर्णित है प्राकृत भाषा में, ठीक है, ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि कितने भारतीय राज्यों, यहाँ पे मैं प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया ना, राज्यों यहाँ पे होगा, तो कितने भारतीय राज्यों की राजभाषा हिंदी है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है आठ राज्य, दस राज्य, बारह राज्य या फिर पंद्रह राज्य। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि पंद्रह राज्य की राज्य भाषा जो है वो भारत में हिंदी है। चलिए वही नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो है आपका कि हिंदी की प्रमुख बोलियों तथा उनके नामकरण कर्ता के संबंध में असंगत बताइए। मतलब यहाँ पे जो दिया गया है इसमें से कौन सा असंगत है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है कौरवी, राहुल सांकृत्यायन, ब्रजबोली, ईश्वर चंद्र गुप्त, राजस्थानी और बिहारी, जॉर्ज ग्रियर्सन या फिर मैथिली बांकीदास। इसमें असंगत आपको बताना है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मैथिली बांकीदास जो है ये आपका असंगत है, ये गलत है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आपका कि किसे आधुनिक आर्य भाषा नहीं माना जाता है। ऑप्शन में दिया हुआ है हिंदी को, अपभ्रंश को, गुजराती को या फिर मराठी को। तो देखिए ये आपका हो जाएगा अपभ्रंश को। अपभ्रंश को आर्य भाषा नहीं माना जाता है, यानी कि आधुनिक आर्य भाषा नहीं माना जाता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो है आपका कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने किसकी रचना हिंदी भाषा में की है। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है योग वशिष्ठ की, सुधा सागर की, सत्यार्थ प्रकाश की या फिर वेदांत धर्म की। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कि सत्यार्थ प्रकाश की रचना जो है हिंदी में की गई है। ठीक है, किसके द्वारा की गई है? तो स्वामी दयानंद सरस्वती ने की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि निम्न में से असंगत है, मतलब कौन सा असंगत है? पूर्वी हिंदी, बघेलीर, पश्चिमी हिंदी, मारवाड़ी, बिहारी हिंदी, मैथिली या फिर राजस्थानी जयपुर। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिमी हिंदी मारवाड़ी जो है ये आपका असंगत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से असंगत कौन सा असंगत है? ट, ठ, ज्ञ, त्र, र, स या फिर अ, ड। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अ, ढ। ये जो है आपका असंगत है, बाकी ये सब जितने भी शब्द हैं ये सारे आपके संगत हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पाली को भाषा भी कहा जाता है, मतलब कौन सा भाषा कहा जाता है? देश भाषा, लोक भाषा, देव भाषा या फिर जन भाषा। तो देखिए पाली को ना बेसिकली देश भाषा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि किसकी मातृभाषा हिंदी नहीं थी? ऑप्शन में दिया हुआ है इंदिरा गांधी की, मोरारजी देसाई की, अटल बिहारी वाजपेयी की या फिर चौधरी चरण सिंह की। देखिए ये क्वेश्चन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप सभी लोगों को जानना बहुत जरूरी है, आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो देखिए हिंदी की मातृभाषा जिनको नहीं, जो नहीं जानते थे वो कौन थे आपके? वो थे आपके मोरारजी देसाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ? ऑप्शन में दिया हुआ है पंजाब का, जम्मू कश्मीर का, राजस्थान का या फिर आंध्र प्रदेश का। तो देखिए ये आपका गठन हुआ है बेसिकली आंध्र प्रदेश का ना, भाषाई के आधार पर सर्वप्रथम ना राज्य का गठन किसका हुआ है? तो वह है आपका आंध्र प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका कि खड़ी बोली का अर्थ टकसाली की अर्थात स्टैंडर्ड भाषा है। खड़ी बोली के संबंध में उपरोक्त कथन किस विद्वान का है? आपके पास कुछ ये जो कथन दिया गया है वो किस विद्वान का है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है भोलेनाथ तिवारी का, किशोरी दास वाजपेयी का या फिर विश्वनाथ प्रसाद का या फिर धीरेन्द्र वर्मा का। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये शब्द जो है वो आपका है विश्वनाथ प्रसाद का। किसका है? विश्वनाथ प्रसाद जी का है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि डॉक्टर हरदेव बाहरी ने अपभ्रंश का स्वर्ण काल कब माना है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है आठवीं सदी से बारहवीं सदी तक में, सातवीं सदी से ग्यारहवीं सदी तक में, दसवीं सदी से तेरहवीं सदी तक में या फिर छः छवीं सदी से ग्यारहवीं सदी तक में। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो समय था आपका सातवीं सदी से ग्यारहवीं सदी तक का। तो इस तरह से हम लोग भाषा के विभिन्न रूप का पार्ट वन जो है वो कंप्लीट कर चुके हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग भाषा के विभिन्न रूप के भी बहुत सारे क्वेश्चन बचे हुए हैं, इसका दो पार्ट और बनने वाला है, तो इन सारे क्वेश्चन का प्रैक्टिस करते रहिए। ये आपका सारा question exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारा क्वेश्चन आपका JSSC CGL एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये सारा आपका शिवांगन पब्लिकेशन के बुक से है, जिसमें हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ साथ सारे mcq जो आपका एग्जाम में आ सकता है उन सारे क्वेश्चन को कवर किया गया है। तो चलिए बिना लेट के हम लोग आगे के क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं, जो है आपका क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन अवधी भाषा का कवि नहीं है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है जायसी, उस्मान, कुतुबन या फिर नंददास। गेस कीजिए इसका करेक्ट आंसर। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो कवि आपके जो इसमें नहीं है वो है आपके नंददास, जो कि आपके अवधी भाषा के कवि नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि दक्षिणी राजस्थानी की प्रतिनिधि बोली कौन सी है। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है मारवाड़ी, मालवी, मेवाती या फिर हड़ौती। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि दक्षिणी राजस्थानी की प्रतिनिधि बोली जो है वो है आपका मालवी। वही नेक्स्ट क्वेश्चन लोग देखते हैं, जो है आपका कि आधुनिक भारतीय भाषाओं का विकास किस भाषा से हुआ है। ऑप्शन में दिया हुआ है शौरसेनी से, प्राकृत से, मगधी से या फिर अपभ्रंश से। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि यह है आपका अपभ्रंश से, जिससे आपका आधुनिक भारतीय भाषा का विकास हुआ है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग भाषा में भी स्टडी कर चुके हैं। ये आपका सिर्फ भाषा नहीं, हम लोग अभी भाषा के विभिन्न रूप के बारे में स्टडी कर रहे हैं। भाषा का और भी बहुत सारा वीडियो बना हुआ है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या तो फिर आप प्लेलिस्ट में जाके संपूर्ण वीडियो को अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्न में से कौन सा हड़ौती बोली का क्षेत्र नहीं है। क्षेत्र है नहीं, क्षेत्र नहीं है। ऑप्शन में दिया हुआ है कोटा, धौलपुर, बूंदी या फिर झालावाड़। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो जगह है आपका धौलपुर, जो कि आपका हड़ौती बोली का क्षेत्र नहीं है। बाकी यहाँ पे कोटा, बूंदी और झालावाड़ जो है वो आपका इस बोली का क्षेत्र है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि भाषा का निर्माण होता है कैसे होता है। अपु अमूर्त ध्वनियों से होता है, व्यक्त ध्वनियों से होता है, मुक्त संकेतों से होता है या फिर आंखों से होता है। तो देखिए भाषा का निर्माण जो है वो बेसिकली हम लोग कैसे बोलते हैं, तो किसी भी चीज़ को ध्वनि के थ्रू व्यक्त करके ही बोलते हैं ना। दैट मीन्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि व्यक्त ध्वनियों से होता है भाषा का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन है वहीं पे कि भाषा का उल्लेख संविधान के किस भाग में किया गया है। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है भाग चौदह में, भाग सोलह में, भाग पंद्रह में या फिर भाग सत्रह में। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि भाषा का उल्लेख जो है वो संविधान के भाग सत्रह में उल्लेखित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि संविधान लागू होने के समय आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख जो है वो किया गया है। ऑप्शन में दिया हुआ है बाईस भाषा का, बीस भाषा का, अठारह भाषा का या फिर चौदह भाषा का। तो जी हाँ, इस पे आपको टोटल जो है वो आपका चौदह भाषा का उल्लेख जो है वो किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि संविधान की किस सूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख जो है वो किया गया है। ऑप्शन में दिया हुआ है आठवीं में, नौवीं में, दसवीं में या फिर बारहवीं में? तो जी हाँ, ये आपका उल्लेख किया गया है आठवीं सूची में से, आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि इक्कीसवां संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में किस भाषा को जोड़ा गया है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है सिंधी को, कोंकणी को, नेपाली को या फिर मणिपुरी को। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो है आपका सिंधी को। इक्कीसवां संविधान संशोधन द्वारा आठवीं सूची में जो है वो जोड़ा गया है सिंधी भाषा को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि इकहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में किस भाषा को जोड़ा गया है? ऑप्शन में दिया हुआ है कोमनी को, मणिपुरी को, नेपाली को या फिर उपर्युक्त सभी को। तो देखिए इसमें आपको कोमनी को भी जोड़ा गया है, मणिपुरी को भी जोड़ा गया है और नेपाली को भी जोड़ा गया है। That means इसमें आपका उपरोक्त सभी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बानवेवां संविधान संशोधन द्वारा आठवीं अनुसूची में किस भाषा को जोड़ा गया? देखिए वहाँ पे इक्कीसवां संशोधन दिया था, दिया हुआ था, यहाँ पे आपका बानवेवां संशोधन दिया हुआ है, तो आपको इसको याद रखना है ना। संशोधन भी आपको, संविधान का संशोधन भी याद करना बहुत मस्ट है। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है मैथिली को, डोगरी को, संथाली को या फिर बोडो को। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो भाषा आपका है बोडो भाषा ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, जो है आपका कि संसद में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन में दिया हुआ है 119 में, 120 में, 130 में या फिर 140 में। तो देखिए ये आपका जो है ना वो अनुच्छेद 20 में जो है वो उल्लेखित है, इसे आपको याद रखना है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राज्य विधानमंडल में प्रयोग की जाने वाली भाषा का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है 220 में, 210 में, 230 में या फिर 205 में। तो ये आपका उल्लेख किया है अनुच्छेद 210 में। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं जो है आपका कि हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब मिला? ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है 14 सितंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, 14 सितंबर 1948 को या फिर 14 सितंबर 1950 को। तो देखिए हिंदी को राजभाषा का दर्जा जो है वो आपको मिला है सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किसी राज्य द्वारा राज्य की दूसरी भाषा घोषित करने का उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन में दिया हुआ है 343, 344, 346 या फिर 347 में। तो जी हाँ, ये आपका उल्लेख किया गया है 343 अनुच्छेद में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि उच्च न्यायालय, यहाँ पे उच्च हो गया ना, उच्च यहाँ पे होगा, उच्च न्यायालय एवं उच्चतम न्यायालय की भाषा का उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है 345, 346, 347 या फिर 348। तो देखिए ये अभी आपका अनुच्छेद जो है ना वो आपका है 348 में। देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे मिस्टेक हुआ है ना, यहाँ पे जो क्वेश्चन है ना किसी राज्य द्वारा राज्य की दूसरी भाषा घोषित करने का उपबंध संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो देखिए ये आपका गलत हो जाएगा ना, ये अनुच्छेद जो है ना ये आपका अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में। माफ कीजिएगा ना, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया ना, ये आपका अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस नहीं तीन सौ सैंतालीस होगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि राजभाषा संबंधित कोई भी विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व मंजूरी के बिना पेश नहीं किया जा सकता और राष्ट्रपति भी आयोग की सिफारिशों पर विचार करने के बाद ही मंजूरी दे सकेगा। संविधान के किस अनुच्छेद में इस बात का उल्लेख है? देखिए इस तरह का ये बात जो है ना वो संविधान में कहा गया है, तो आपको बताना है कि ये बात का उल्लेख जो है वो कौन से संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है। तो ये आपका है तीन सौ छियालीस में, तीन सौ सैंतालीस में, तीन सौ अड़तालीस में या फिर तीन सौ उनचास में। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका उल्लेख है तीन सौ उनचास में। देखिए जितना मैं आपको संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन बता रही हूँ ना, उन सारे क्वेश्चन को आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। हंड्रेड में नाइन्टी नाइन परसेंट चांस है कि इसमें से बहुत सारा क्वेश्चन आपका मैच करेगा ही करेगा। हूबहू ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में आता है, बिल्कुल भी चेंज नहीं करता संविधान से रिलेटेड, तो इसे आप बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। सारे क्वेश्चन को एक लाइन से रिवीजन जरूर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा की सुविधाएं उपलब्ध कराई जाए, इस बात का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है तीन सौ उनचालीस, तीन सौ चौवालीस, तीन सौ पचास या फिर तीन सौ इक्यावन में। तो देखिए ये आपका है तीन सौ पचास में। चलिए बिना लेट के हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। क्वेश्चन है आपका कि भाषा विषयक उपबंध किसमें किया गया है? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है अनुच्छेद एक सौ बीस में, अनुच्छेद दो सौ दस में, आठवीं अनुसूची में या फिर उपर्युक्त सभी में। तो देखिए भाषा विषयक उपबंध जो है ना वो आपका सभी में किया गया, अनुच्छेद एक सौ बीस में भी, अनुच्छेद दो सौ दस में भी और आठवीं अनुसूची में भी। इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि सन उन्नीस सौ पचपन में प्रथम राजभाषा आयोग का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? ऑप्शन में दिया हुआ है बीजे खैर की अध्यक्षता में, बीजे रहमत की अध्यक्षता में या फिर जीपी पंत की अध्यक्षता में या फिर जीपी खेतान की अध्यक्षता में। गेस कीजिए इसका करेक्ट आंसर। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि उन्नीस सौ पचपन में प्रथम राजभाषा आयोग का गठन जो है वो जीबी पंत के अध्यक्षता में किया गया है। ऑप्शन में आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास कि सन उन्नीस सौ सत्तावन में संसदीय राजभाषा समिति का गठन किसकी अध्यक्षता में किया गया? ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है बीजे खैर की अध्यक्षता में, बीजे रहमत की अध्यक्षता में, जीबी पंत की अध्यक्षता में या फिर जीबी खेतान की अध्यक्षता में। देखिए क्वेश्चन दोनों आपका सिमिलर है, इसे आपको अच्छे से याद रखने का जरूरत है, इसे आप कभी भी क्वेश्चन को मत भूलिएगा। ये दोनों क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जीबी पंत। देखिए यहाँ पे ये गलत हो गया ना, सॉरी माफ कीजिएगा। इसका आंसर आपका होगा बीजे खैर की अध्यक्षता में। उन्नीस सौ पचपन में जो प्रथम राजभाषा का आयोग का गठन किया गया था वो था आपका बीजे खैर की अध्यक्षता में, जबकि जब उन्नीस सौ सत्तावन में संसदीय राजभाषा का समिति का गठन किया गया था उसकी अध्यक्षता किए थे जीबी पंत ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो है आपका कि प्रथम राजभाषा आयोग और संसदीय राजभाषा समिति का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया गया था? आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है 343, 340, तीन सौ उनचालीस या फिर 344। तो देखिए ये आपका किया गया है 344 के अनुच्छेद के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ का यह कर्तव्य होगा कि वह हिंदी भाषा का प्रसार बढ़ाए। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है 343, 340, 351 या फिर 344। तो देखिए ऐसा आपका कहा गया है 351 अनुच्छेद में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि अंग्रेजी के व्यामोह से पिंड छुड़ाना स्वराज का अनिवार्य अंग है, कथन किसने कहा है या फिर किसका है? ऑप्शन में दिया हुआ है महात्मा गांधी का, सुभाष चंद्र बोस का, जवाहरलाल नेहरू का या फिर राजगोपालाचारी का। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका कथन जो है वो है आपका महात्मा गांधी का। महात्मा गांधी ने कहा था कि अंग्रेजी के व्यामोह से पिंड छुड़ाना स्वराज का अनिवार्य अंग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सन 1955 में गठित प्रथम राजभाषा आयोग में सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है 20, 21, 22 या फिर 23। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि उस समय जो राजभाषा सदस्यों की कुल संख्या थी वो 21 थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि राजभाषा अधिनियम उन्नीस में कुल कितनी धाराएं हैं? मतलब उस समय की बात पूछा जा रहा है कि उसमें कितनी धाराएं थी, 9 धारा, 10 धारा, 11 या फिर 12 धारा। तो देखिए टोटल उस समय की बात करें तो उस समय राजभाषा का 9 धाराएं जो थी वो थी आपका राजभाषा अधिनियम के तहत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि राजभाषा संकल्प कब पारित हुआ। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है 1960 में, 1965 में, उन्नीस सौ सड़सठ में या फिर उन्नीस सौ अड़सठ में। तो यहाँ से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये आपका पारित हुआ है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राजभाषा नियम कब बना। ऑप्शन में दिया हुआ उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर या फिर उन्नीस सौ सतहत्तर। तो देखिए आपका राजभाषा जो है वो आपका उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि किसमें केंद्रीय सरकार के कार्यालयों को तीन वर्गों में बांटा गया है। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ है राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर को, राजभाषा संकल्प उन्नीस सौ अड़सठ को, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ को या फिर उपर्युक्त सभी को। तो देखिए ये आपका बांटा गया है राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अंतर्गत। कितने वर्गों में बांटा गया है टोटल? तीन वर्गों में बांटा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से केंद्रीय सरकार के कार्यालयों का अनुप्रयुक्त विभाजन है क्या है, कौन सा विभाजन है? क वर्ग के क्षेत्र में है, ख वर्ग के क्षेत्र में है, ग वर्ग के क्षेत्र में है या फिर घ वर्ग के क्षेत्र में है। तो देखिए यह आपका कर्तव्य का अनुप्रयुक्त जो है वो आपका विभाजन किया गया है ग वर्ग, घ वर्ग के अंतर्गत, ठीक है, घ वर्ग के क्षेत्र में, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इस तरह का क्वेश्चन आपका एग्जाम में आता है तो इस तरह के क्वेश्चन को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। अभी इस तरह से क्वेश्चन मैं आपको बहुत सारा बताने वाली हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि हिंदी के संघ की राजभाषा यहाँ पे बनाने होगा ना, यहाँ पे बगाने लिखा हुआ है लेकिन यहाँ पे बनाने होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, बनाने होगा ना। तो हिंदी को संघ की राजभाषा बनाने का जो प्रस्ताव संसद में पारित हुआ उसके प्रस्ताव प्रस्तावक कौन थे, मतलब प्रस्तावक का नाम बताना है। पंडित जवाहरलाल नेहरू, पुरुषोत्तम दास टंडन, राजगोपालाचारी या फिर गोपाल स्वामी अयंगर। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि वो व्यक्ति हैं आपके गोपाल स्वामी अयंगर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि क वर्ग के क्षेत्र में कौन से राज्य आते हैं। ऑप्शन में दिया हुआ उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश और उपर्युक्त सभी। तो देखिए क वर्ग के क्षेत्र में आपका उत्तर प्रदेश भी आता है, राजस्थान भी आता है और मध्य प्रदेश भी आता है। दैट मीन्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि ख वर्ग के क्षेत्र में कौन सा राज्य आता है। इन सारे राज्यों को आप याद कर लीजिएगा, इसमें सब में आंसर आपका उपर्युक्त सभी होगा। ऑप्शन में दिया हुआ है पंजाब, ये भी सही है, महाराष्ट्र ये भी सही है, गुजरात ये भी सही है। दैट मीन्स करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि ग वर्ग के क्षेत्र में कौन से राज्य आते हैं। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ है पश्चिमी बंग पश्चिमी बंगाल, उत्तर पूर्वी क्षेत्र, उड़ीसा या फिर उपर्युक्त सभी। तो इसका भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि साहित्य अकेडमी की स्थापना कब हुई। ऑप्शन में दिया हुआ उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ चौवन या फिर उन्नीस सौ पचपन में। तो देखिए इसका गठन जो है या फिर बोल सकते हैं स्थापना जो है वो आपका हुआ है उन्नीस सौ उन्नीस सौ चौवन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि, कि नेशनल बुक ट्रस्ट की स्थापना कब हुई। ऑप्शन में दिया हुआ है उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ अंठावन या फिर उन्नीस सौ साठ। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इस, इसकी स्थापना जो हुई थी वो आपकी हुई थी उन्नीस सौ सत्तावन में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आपका कि वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना कब हुई। ऑप्शन में दिया उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ सत्तर या फिर उन्नीस सौ पचहत्तर में। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसकी स्थापना जो थी वो आपका हुई थी उन्नीस सौ इकसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि केंद्रीय हिंदी निदेशालय की स्थापना कब हुई। ऑप्शन में आपके पास दिया हुआ उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ साठ या फिर उन्नीस सौ सत्तर। तो जी हाँ, इसका भी करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि इसकी स्थापना जो हुई थी वो आपका उन्नीस सौ साठ में हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना कब हुई। आपके पास ऑप्शन में दिया हुआ उन्नीस सौ पचहत्तर में, उन्नीस सौ छिहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर में या फिर उन्नीस सौ अस्सी में। तो देखिए केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना जो है वो आपका हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो है आपका कि राजभाषा विभाग की स्थापना कब हुई। ऑप्शन आपके पास दिया उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर या फिर उन्नीस सौ अस्सी में। ऑप्शन दोनों में सेम है लेकिन आंसर दोनों का अलग अलग है। केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो की स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ है, जबकि राज्य विभाजन की स्थापना जो है आपका 1975 में हुआ, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आपका कि केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो किस मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। ऑप्शन में दिया हुआ है शिक्षा मंत्रालय के अधीन, गृह मंत्रालय के अधीन, विधि मंत्रालय के अधीन या फिर उपर्युक्त सभी। तो जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ये जो है वो आपका गृह मंत्रालय के तहत जो है वो कार्य करता है। कौन? केंद्रीय अनुवाद ब्यूरो, ठीक है। तो इस तरह से आपका JSSC CGL में भाषा के विभिन्न रूप का के साथ हम लोग सारे संपूर्ण क्लास को स्टडी कर चुके हैं। अभी तक हम लोग टोटल दो चैप्टर को स्टडी कर चुके हैं। ये सारा आपका शिवांगन पब्लिकेशन के बुक से कवर किया गया है। सारा क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भले ही ये आपका सारा क्वेश्चन paper 2 का है, लेकिन ये आपका पेपर 1 में भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो सारे कंटेंट को अच्छे से स्टडी करते रहिए। बेसिक concept हम लोग नेक्स्ट चैप्टर से पढ़ने वाले हैं, जो है आपका हिंदी का शब्द भंडार। इसमें हम लोग बहुत सारे शब्द को स्टडी करेंगे, साथ ही साथ उससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन को स्टडी करेंगे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, चैप्टर 1 और चैप्टर 2 दोनों को जाके अच्छे से स्टडी कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी चैप्टर 3 के साथ। Thanks for watching, like and subscribe Bright IQ.